कोहरे का सतम जारी है, सर्दी का सतम जारी है और ऐसे में बड़ी ख़बर आपको ये बता दे कि दिल्ले में थंड ने 119 साल का रिकॉर्ड तोड दिया है तो तरभारत समे देश के कई हिस्सों में सर्दी का सितम चारी है, कोहरे की चादर में कई देश के शहर लिप्टे हुए है, ट्रेन, ट्रेन और सक या तयात पर इसका बुरा असर देखने को मिल रहा है यहाँ पर आपको बता दे की चार्दी का सितम यूही जारी रहने वाला है बड़ी ख़बर आपको बता दे काई दिनों से जिस तरह के हालात दिली एंसियार समेद उतर भारत में बने हुए हैं, कोहरा चाया हुआ है, विजिबिल्टी बेहत कम है फाट कपा देने वाली जुस तरह की ठंड पड़ रही है, उससे बचने के लिए अभी और इंतजार लोगों को करना पड़ेगा क्योंकि जिस तरह से जंजीवन पूरी तरीके से अस्तवस्त सर्दी ने कर दी है, उसके चलते फिलाल लोगों को राहत अभी नहीं मिलने वाली है लोग तवाम धरे के उपाई हाँ पर कर रहे हैं, अपने आपको बचाने के लिए लिकिन उसके बावजूद भी राहत दूर दूर तक रही है और ऐसे में आपको बता दे कि असर इसका यातयात पर भी पंड़ने को मिल रहा है, जहां पर 450 उड़ाने देरी से चल रही है गए है और किस उड़ानों को ड्राइवर्ट किया गया है, तो कोरा कितना है और उस कोरे के चलते किस तरह का असर यातयात पर पढ़ रहा है उसको आप यहाँ पर जान सकते हैं जिसके चलते आप देख सकते हैं कि ड्राइवर्ट किये गए है काई रूट में चाहे वो उडानों की बात करें या फिर ट्रेन की बात करें क्योंकि विजबिल्टी बेहत कम है और ऐसे में किसी भी तरह का को रिस्क नहीं लेना चाहता है और इसे की चलते फिलाल ये असर यहाँ पर यातयात पर यात्रियों पर देखने को मिल रहा है तो कई घंटों का इंतजार और उस इंतजार के बात भी लोगों को फिलाल राहत न हाला कि कल के वुकाबले अगर आज देखे तो आज थोड़ी बहुत कोरे से राहत यहाँ पर मिली है लेकिन वो ना काफी है खल सुमबार को कोरा इस कदर था कि विजबिल्टी बेहत कम जिसके बाद एक आए करके हमने देखी कि हाथ से के खबरे लगातार वहाँ से सामने आ कुछ के लिए कम नहीं कर रही है तो पहाडों में जुस्तर से बरवारी हो रही है उसका सीधा असर मैदानी इलाकों में शीत लहर यहाँ पर चल रही है और ऐसे में मौसम विभात का कहना है कि नए साल के मौके पर बारिश हो सकती है और इस बारिश के बाद हो सकता है कि जो हालात हैं वो और जादा बिगर जाएं पूरे प्रदेश में शीत लहर ठंड और कुहरे का प्रकोब जारी है जिस तरहां से कहा गया था कि धंड अभी किसी भी तरहां से कम नहीं होगी वो अनुमान जो थे वो एकदम सही होते हुए दिखाई दे रहे हैं लगतार कोहरे की चादा ने पूरे प्रदेश को अपनी लपेट मर लेका रखा हुआ है आप मेरे पीछे देख सकते हैं यहां पर सिफ कोहरा और कोहरा दिखाई दे रहा है मैंसा तमाम लोग मौजूद हैं इनसे बात करेंगे यह बताईए आज ठंडक बहुत जादा है किस तरहां से बचाओ करते हैं ठंड से लगातार पूरे प्रदेश में कह सकते हैं कोहरा पड़ रहा है क्या कहेंगे सब्सक्राइब करेंगे यहां पर अधरक वाली चाय भी बना रहे हुं सभी तमाम लोगों के लिए जो ठंड से बचने के लिए यहां पर पहुंचें यह बताईए भया ठंडक बहुत जादा पड़ रही है तो कितने कश्टुमर आपके पास आ रहे हैं चाय पीने के लिए पर अधर देखे बूलिये हैं सरकार की तरफ से कुछ नहीं है सरकार की तरफ से कोई इंतिजाम नहीं किया गया अलाओ का इंतिजाम कहा गया था हर चौराहे पर नहीं कोई नहीं है चलिए इंका भी साफ तोर पे कहना ये है कि सरकार की तरफ से अलाव का कोई इंतिजाम नहीं किया गया आप देख सकते हैं यहाँ पे तमाम लोग खड़े हैं जो चाई पीने के लिए पहुंचे हैं और कह सकते हैं यह एक मुख्य चौराहा है जिस तरह से कहा गया था कि हर एक चौराहे पर अलाव की ब्योस्ता करी जाएगी पर यहाँ पे किसी तरह की ब्योस्ता नहीं की गई है जिससे कही न कहीं से जो एक मध्यम वरगी लोग है या कह सकते हैं कि जो खुले आसमान के नीचे लोग रहते हैं जो कहीं न कहीं से मजबूर होते हैं इस थंड से नहीं बच पाते हैं, साफ तोर पे उनका कहना यह है कि सरकार ने अलाव की वेवस्ता किसी भी तरीके से नहीं कराई है सरकार को इस पर सोचना चाहिए और गरीबों के लिए मुख्य चोराओं पर अलाव की वेवस्ता करानी चाहिए संदीब खेर केमरा पर सम्प्रियांश के साथ R9 TV लखनो